Hi everyone, my name is Mohit Gupta, owner of Mohit agriculture tutorials. Tissue culture समझ रहे थे, Biotechnology पढ़ रहे थे, डिटेल में Biotechnology पढ़ रहे थे, क्योंकि Biotechnology एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मैं समझता हूँ कि हर किसी को आना चाहिए। जो स्टूडेंट है एग्रीकल्चर का ऑलमोस्ट उसको तो आना ही चाहिए, क्योंकि एक बहुत बढ़िया एस्पेक्ट है Biotechnology भी एग्रीकल्चर। तो Biotechnology में टिश्यू कल्चर पढ़ रहे थे। टिश्यू कल्चर हम समझ चुके थे कि टिश्यू कल्चर आखिर में होता क्या है, ये हम समझ चुके थे, बट टिश्यू कल्चर का प्रोसेस अभी हमने नहीं समझा था। तो टिश्यू कल्चर का प्रोसेस समझते हैं। और जिस किसी ने भी मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल सकें मेरी नई वीडियोस की और आप उनको एंजॉय कर सकें फ्री में। So let's start. सो आज का हमारा टॉपिक है टिश्यू कल्चर in vitro. ठीक है, in vitro का मतलब क्या है? पिछली वीडियो में I have covered this topic. In vitro मैंने समझा रखा है होता क्या है। in vitro का मतलब लेबोरेटरी के अंदर, एक्स विट्रो का मतलब लेबोरेटरी के बाहर, राइट। तो in vitro मतलब कि लेबोरेटरी के अंदर का माहौल समझते हैं कि लैब में कैसा माहौल बनाना होगा ताकि एक परफेक्ट टिश्यू कल्चर को हम लोग एग्जीक्यूट कर सकें, राइट। सो सबसे पहली चीज है इक्विपमेंट्स, और इक्विपमेंट्स में नंबर 1 हम लोग लेते हैं वॉशिंग एंड स्टोरेज। ठीक है, कि वॉशिंग और स्टोरेज के लिए अगर कोई हमने एक्सप्लांट निकाला, कोई टिश्यू निकाला, तो उसको धुलने के लिए, उसको साफ करने के लिए साथ में एक डिस्टिल्ड वाटर मतलब कि बिल्कुल क्लियर वाटर, उसमें कोई भी टॉक्सिन ना हो, कुछ ना हो, केवल वाटर हो, 100% H2O हो इन कंडेंस्ड फॉर्म। तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि एक ऐसी लेबोरेटरी सेटअप कर सकें जो जर्म फ्री हो, बैक्टीरिया फ्री हो, वायरस फ्री हो, कोई किसी भी तरीके के माइक्रोब्स ना हो वहां पे जो कि हमारे एक्सप्लांट को इन्फेक्ट कर सकें। और कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम हम लोग केमिकल्स ऐसे यूज करें और एक इस तरीके का स्टरलाइजेशन प्रोसेस हम लोग कर सकें जिससे लेबोरेटरी फंक्शंस हमेशा स्टराइल रहे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं। तो इक्विपमेंट में सबसे पहले बात करते हैं वॉशिंग और स्टोरेज की, जिसमें हम लोग सबसे पहले बात करें सिंक के बारे में। सिंक क्या होता है? सिंक को हम लोग बेसिन कह सकते हैं। Basin is the correct word for sink, I think so, right. So basin या सिंक कह सकते हैं। तो सिंक एक इस तरीके का बेसिन होता है जहां पे गर्म पानी और ठंडा पानी दोनों अवेलेबल है। गर्म पानी is about The hottest water ever, मतलब कि बहुत ही ज्यादा गर्म पानी होगा इसमें, ताकि इसमें जब हम एक्सप्लांट को धुलें तो जर्म्स मर जाए। अब इतना भी गर्म नहीं होना है कि हमारा एक्सप्लांट का टिश्यू ही खराब हो जाए। गर्म मतलब कि मॉडरेट गर्म होना चाहिए। मॉडरेट में जो मैक्सिमम लिमिट है उतना गर्म वाटर इसमें होता है, ठीक है। कोल्ड में क्या होगा, कोल्ड वाटर होगा। कोल्ड वाटर कितना होगा, 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे जम जाता है, ठीक है। तो कोल्ड वाटर का मतलब कुछ उससे इधर, मतलब कि ऊपर की तरफ टेम्परेचर रख सकते हैं हम लोग वाटर का ऑलमोस्ट 18 डिग्री सेंटीग्रेड, इतना टेम्परेचर सही है, 18 डिग्री रख सकते हैं, 16 डिग्री तक रख सकते हैं टेम्परेचर वाटर का। तो एक कोल्ड वाटर यूनिट हमारे पास होनी चाहिए हमारे बेसिन में। तो कौन सी दो यूनिट होनी चाहिए, hot water unit, cold water unit. और एक्स प्लांट को, जो एक्स प्लांट हम लोग जो टिश्यू को जो निकालेंगे वो यहाँ पे वॉश किया जाएगा, किसमें, वॉश बेसिन या सिंक में, ठीक। दूसरा एपरेटस है डिस्टिलेशन एपरेटस। अब यहाँ पे हम लोग वाटर का डिस्टिलेशन करेंगे, ठीक है। वाटर का डिस्टिलेशन कैसे करेंगे अभी इस चीज को समझते हैं। डिस्टिलेशन एपरेटस आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, अगर आप बेसिक बायोलॉजी स्टूडेंट रहे हैं तो, अगर नहीं भी रहे हैं तब भी आपने एग्रीकल्चर के दौरान डिस्टिलेशन एपरेटस कई आपके जो है सब्जेक्ट्स में पढ़ा होगा, जैसे सॉइल साइंस, उसमें भी डिस्टिलेशन एपरेटस पढ़ाया जाता है। तो ऐसे कई सब्जेक्ट्स हैं बायोकेमिस्ट्री और ऐसे भी कई सब्जेक्ट हैं जहाँ पे डिस्टिलेशन एपरेटस आपने पहले भी पढ़ा होगा, बट चलिए दोबारा पढ़ते हैं। तो ये डिस्टिलेशन एपरेटस क्या होता है, इसको कहते हैं स्टैंड, ठीक है। इस स्टैंड में क्या होता है, ट्राइपॉड लगा होता है। ये ट्राइपॉड क्या होता है, ट्राइपॉड का मतलब होता है तीन पैर वाला एक स्टूल हम कह सकते हैं, जालीदार स्टूल, ठीक है। ट्राइपॉड लगा होता है, ट्राइपॉड के नीचे रखा होता है बुनसेन बर्नर। ये क्या है, बुनसेन बर्नर है। इस बुनसेन बर्नर से हम लोग फ्लेम को जनरेट करते हैं। क्यों फ्लेम को जनरेट करते हैं पहले ये जान लेते हैं। तो यहाँ पे क्या रखा है, राउंड बॉटम फ्लास्क रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। राउंड बॉटम फ्लास्क को हमने कहाँ रखा हुआ है, ऊपर रखा हुआ है, किसके, ट्राइपॉड स्टैंड के। अब यहाँ पे राउंड बॉटम फ्लास्क में यहाँ पे बहुत ज्यादा क्या है, वाटर की यूनिट है, राइट, वाटर है। अब हमको ये पानी चाहिए, क्यों चाहिए, ताकि हम बेसिन में भी यही प्योर स्टेराइल वाटर जो डिस्टिल्ड वाटर है उसको सप्लाई कर सके। साथ में और भी जगह पे जहां पे पानी का काम है तो वहां पे हम लोग डिस्टिल्ड वाटर यूज कर सके। नॉर्मली क्या होता है, जब हम लोग बात करते हैं वाटर की, तो वाटर के साथ में अंदर उसके बहुत सारे इन्फेक्टेंट्स जो है जुड़े होते हैं। इन्फेक्टेंट्स कह सकते हैं, टॉक्सिन्स कह सकते हैं, बहुत सारे ऐसे केमिकल्स भी हो सकते हैं जो कि एक्स प्लांट को खराब कर सकता है, एक्स प्लांट शायद जर्मिनेट ना कर पाए। और ये इतना ज्यादा सॉफ्ट प्रोसेस है, इतना ज्यादा सेंसिटिव प्रोसेस है टिश्यू कल्चर, क्योंकि आप देख रहे हैं नॉर्मल हम लोग बात नहीं कर रहे हैं कि नॉर्मली कैसे रिप्रोडक्शन होता है, हम लोग एक अलग तरीके से ही जनरेट कर रहे हैं एक नया प्लांट, ठीक है। नॉर्मली अगर आप लोग जनरेट कर रहे हैं तो उसमें आप रिप्रोड्यूस कराएंगे और नॉर्मल प्रोसेस से जो है नया प्लांट आ जाएगा। बट यहाँ पे क्या है कि नॉर्मली नहीं, हम लोग एक टिश्यू को ले रहे हैं तो वो टिश्यू बहुत सेंसिटिव है, उसको छोटी छोटी बारीकियां देखनी पड़ेंगी कि बीच में हमको क्या क्या ऐसा करना है जिससे वो कभी भी इन्फेक्ट ना हो, कभी भी उसकी स्टेरिलिटी, मतलब कि स्टराइल एनवायरनमेंट कहते हैं, मैं हिंदी नहीं जानता सॉरी इसकी, तो स्टेरिलिटी जो है उसकी मेंटेन रहे, उस टिश्यू की, उस एक्सप्लांट की, लेबोरेटरी की स्टेरिलिटी मेंटेन रहे। तो हम लोग इससे छोटे छोटे प्रोसेस करते रहेंगे। तो मैं कहां पे था, राउंड बॉटम फ्लास्क उस पर रखा होगा, ठीक है, ट्राइपॉड पे। ट्राइपॉड के नीचे बुनसेन है, बुनसेन फ्लेम जनरेट कर रहा है, इसमें वाटर है, वाटर विद टॉक्सिन्स या नहीं हो सकता है कि प्योर वाटर भी हो, तो हमको कैसे पता कि वो प्योर वाटर है? प्योर वाटर तो तभी हम लोग मान पाएंगे जब यहाँ पे डिस्टिलेशन अपरेटस लगाओ। तो डिस्टिलेशन अपरेटस यहाँ पे राउंड बॉटम फ्लास्क में पानी को रख दिया जाता है। ये हमारा क्या है, ये हमारा थर्मोमीटर है, ठीक है, क्या है, थर्मोमीटर, थर्मोमीटर। अब ये थर्मोमीटर का क्या काम है, ये टेम्परेचर को नापता है। जैसे ही वाटर एवापोरेट होने लगेगा तो ये टेम्परेचर इंडिकेट कर देगा, अबाउट 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे टेम्परेचर को इंडिकेट कर देगा कि 100 डिग्री सेंटीग्रेड अब टेम्परेचर हो चुका है, वाटर एवापोरेट होने लगा है, ठीक है। अब यहाँ पे ये टेम्परेचर का जो मीडियम है थर्मोमीटर, ये इसी वजह से लगाया गया है। इसके आगे एक पतली सी पाइप डाली गई है, ग्लास पाइप होती है ये, और ग्लास पाइप की दोनों तरफ यहाँ पे लगा दिया गया है कंडेंसर। क्या लगा दिया गया है, कंडेंसर। अब ये कंडेंसर का क्या काम है, कंडेंसर का काम होता है कि वो कंडेंस करे। किसको कंडेंस करे, उसका काम है कि ये वाटर जो एवापोरेट होके आ रहा है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर टेम्परेचर गया, 100 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर टेम्परेचर गया तो वाटर एवापोरेट हुआ, एवापोरेट होके जो आ रहा है ये कंडेंसर क्या कर रहा है, उसको लिक्विफाई कर रहा है, मतलब कि गैसियस से अगेन लिक्विड स्टेट में चेंज कर रहा है। अब ये जो लिक्विड स्टेट में जो वाटर है, ये जो लिक्विड स्टेट में जो वाटर है, ये एक तरीके से इसी पतले से पाइप के थ्रू लिक्विड स्टेट में होके इस पाइप के थ्रू आके यहाँ पे, ये क्या है, फ्लैट बॉटम फ्लास्क है, ठीक है। देखिए ये राउंड था, ये फ्लैट है, इसको ट्रायंगुलर फ्लास्क भी कुछ लोग कहते हैं, तो ट्रायंगुलर फ्लास्क भी हम कह सकते हैं, बट फ्लैट बॉटम फ्लास्क इसका परफेक्ट नेम है। तो ये देखिए फ्लैट बॉटम फ्लास्क में क्या हुआ, वाटर आया, वाटर किस फॉर्म में वाटर अब आ रहा है, वाटर आ रहा है प्योर डिस्टिल्ड वाटर आ रहा है कंडेंस्ड फॉर्म में, मतलब कि पानी के माध्यम, पानी बन के आ रहा है, ठीक है, गैसेस से, वेपर से वो पानी बन चुका है। अब क्या हुआ, ये वाटर नीचे आके कलेक्ट हो गया और फ्लैट बॉटम फ्लास्क के तले में आके जमा हो गया। अब ये पानी कैसा है, इसमें कोई भी टॉक्सिन नहीं होगा, कोई भी केमिकल नहीं होगा, कोई भी पदार्थ नहीं होगा, ये प्योर डिस्टिल्ड वाटर है। तो ये है डिस्टिलेशन अपरेटस, हमारा दूसरा इक्विपमेंट जो कि हमको वॉशिंग और स्टोरेज में यूज करना है। तीसरा इक्विपमेंट है वॉशिंग मशीन, ठीक है। Washing machine regular washing machine नहीं है जिसमें आप कपड़े धोते हैं, लेबोरेटरी की एक अपनी वॉशिंग मशीन होती है। अच्छा, वॉशिंग मशीन को अगर आपको देखना हो तो उसमें आप गूगल चलाते हैं तो गूगल पे आप सर्च कर सकते हैं कि in vitro washing machine in tissue culture, तो वो दिखा देगा निकाल के, आप वहां से वॉशिंग मशीन देख सकते हैं। इसकी मुझे डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, वो बहुत डिटेल डायग्राम होता है। तो अगर आपको देखना हो तो आप गूगल पे सर्च कीजिए in vitro washing machine of tissue culture, तो वहां पे दिखा देगा, ठीक है। दूसरा है पीपेट। पीपेट से हम सब फैमिलियर हैं क्योंकि हम लोग बेसिक केमिस्ट्री में पढ़ते आ रहे हैं। अगर आपने 10th तक भी केमिस्ट्री पढ़ी है तो ऑलमोस्ट आप ये तो समझ रहे होंगे कि पिपेट क्या है, ठीक है। पिपेट, ब्यूरेट, ये सब तो बेसिक केमिस्ट्री है और 12th तक ऑलमोस्ट हमने केमिस्ट्री पढ़ी है एज सब्जेक्ट, ठीक है। फिर उसके बाद में वेट मशीन, ठीक है। वेट मशीन का क्या काम है यहाँ पे, वॉशिंग और स्टोरेज में वेट मशीन का क्या काम है? तो फॉर एग्जाम्पल ये वेट मशीन है। अब हमें वेट मशीन यहाँ पे क्यों जरूरी है इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। वेट मशीन में क्वालिटी होती है, ये किसी भी पर्टिकुलर चीज का वेट बता सकती है और ये weight machine normal weight machine नहीं होती जो किलोज में वेट बताती है। ये बहुत ही ज्यादा हम कह सकते हैं लोअर डाउन बेस की होती है, मतलब कि ये वेट आपको बहुत ही ज्यादा कम मात्रा में दिखा सकती है, राइट, मिलीग्राम्स में दिखा सकती है, ठीक है, नैनोग्राम्स में, इन बेसिस पे ये वेट को दिखा सकती है। तो ये बहुत ही ज्यादा लोअर डाउन वेट को भी दिखा सकती है। तो इस वेट मशीन को क्यों यूज किया जाता है? इस वेट मशीन को इसलिए यूज किया जाता है कि इस पे हम किसी भी केमिकल को रख सकें, केमिकल को चेक कर सके कि उसका वेट कितना है, ताकि हम अप्रोप्रिएट मात्रा में, अगर 2 ml लिखा हुआ है, मिलीलीटर, 2 मिलीलीटर लिखा हुआ है, तो वो 2 मिलीलीटर ही जो है हम सप्लाई करें, उससे एक बूंद भी ज्यादा सप्लाई ना करें, इसलिए ये वेट मशीन रखी जाती है, ठीक है। क्योंकि केमिकल्स को तो लीटर में नापते हैं ना, तो मिलीलीटर्स में अगर 2 मिलीलीटर ही लिखा हुआ है इस केमिकल की सप्लाई देनी है तो 2 मिलीलीटर ही सप्लाई जाएगी वाया वेट मशीन। अगला होता है ग्लासवेयर्स। अब ग्लासवेयर्स में आपके बहुत ज्यादा तरीके के, अभी यहीं पे हमने ग्लासवेयर्स की कुछ बात किया था, राउंड बॉटम फ्लास्क और आपका फ्लैट बॉटम फ्लास्क, और ये ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब होती है, थर्मोमीटर है, ये भी ग्लासवेयर है। तो जो भी कोई भी चीज कांच की बनी हुई है तो वो कहाँ आएगा, ग्लासवेयर्स में आएगा। तो ये सब इक्विपमेंट्स किसके हैं, केवल वॉशिंग और स्टोरेज के। कि टिश्यू को निकाला, किसी भी टिश्यू को, टिश्यू कुछ भी हो सकता है, ओवरी हो सकता है, ओव्यूल हो सकता है, एम्ब्रायो हो सकता है, दोबारा रिपीट करने की मुझे जरूरत नहीं है। एक शूट का पार्ट हो सकता है, रूट का पार्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, सेल हो सकती है। तो उस छोटे से टिश्यू को वॉश करने में और स्टोरेज करने में इतनी सारी चीजें हमें चाहिए। अब आगे बात करते हैं कि और कौन कौन सी चीजें हमको चाहिए लेबोरेटरी के अंदर in-vitro tissue culture में।
ओके गाइस, तो अब ये देखते हैं कि मीडिया प्रिपरेशन रूम हमें कैसा करना है, मतलब कि जहां पे हमें मीडिया को प्रिपेयर करना है वो रूम कैसा करना है। अभी इसके भी 3-4 भाग हैं। अभी मीडिया प्रिपरेशन रूम तो मैं इक्विपमेंट्स ही आपको बता पाऊंगा, अगली वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि ग्रोथ रेगुलेटर्स कौन कौन से देने हैं और न्यूट्रिएंट मीडिया में क्या क्या देना है, तो वो वीडियो आप जरूर देखिएगा इसको अच्छे से समझने के लिए। फिलहाल के लिए इक्विपमेंट्स को जान लीजिए, नाम सुन लीजिए। ये नाम आपको मैं सुना ही सकता हूँ, दिखा नहीं सकता क्योंकि मेरे पास तो अभी तो कोई इक्विपमेंट है नहीं। गूगल पे आप सर्च करके निकाल सकते हैं इक्विपमेंट्स को, ठीक है, कैसा दिखेगा। तो अब मीडिया प्रिपरेशन रूम को जानते हैं। तो सबसे पहली चीज है बेंच फॉर केमिकल्स होनी चाहिए, एक अलग बेंच होनी चाहिए जहां पे केमिकल्स हो, ठीक है, एक अलग बेंच होनी चाहिए जहां पे हम केमिकल्स को रख सकें, जहां पे हम ये जान सकें कि ये केमिकल इस टेस्ट ट्यूब में ये केमिकल है या इस बॉटल में, इस जो ग्लासवेयर में ये केमिकल है। तो हम वहां पे एक अलग ऐसा टेबल जनरेट करते हैं, उसमें अलग अलग जो हम कह सकते हैं कि बॉक्सेस या हम कह सकते हैं खांचे टाइप के बनाते हैं और वहां पे अलग अलग बॉटल्स में अलग अलग केमिकल्स को रख देते हैं, उसके ऊपर लिख भी देते हैं। तो एक अलग टेबल होनी चाहिए केमिकल्स के लिए, ठीक है। केमिस्ट्री लैब में आपने सब कुछ देखा होगा। फिर लैब वेयर्स होने चाहिए। लैब वेयर का मतलब क्या है, जितने भी इक्विपमेंट, फोर्सेप्स आपका हो गया, सीजर्स हो गया, नाइफ हो गया, और जितने भी आपके इक्विपमेंट्स जो आते हैं, हम कह सकते हैं मेटेलिक जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं वो सब लैब वेयर्स में आते हैं। इवन दो आपके ग्लास वेयर्स भी लैब वेयर में ही आते हैं, बट उसको हमने पहले ही डिजाइन कर दिया है, आपको दिखा दिया है कि कैसे होते हैं। तो आप लैब वेयर में आप केवल इतना ध्यान रखिए कि लैब वेयर में यहाँ पे आपने केवल जो है मेटेलिक इंस्ट्रूमेंट्स को लेना है। तो आगे कहीं पे भी मैं लैब वेयर की बात करूंगा तो आप ये समझ आइएगा मेटेलिक इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बात होगी, ठीक है। कल्चर वेसल्स होने चाहिए, ऐसे वेसल्स होने चाहिए जिसमें कल्चर, अब वेसल का मतलब क्या है, एक ऐसा मीडिया प्रिपरेशन हम लोग तैयार करते हैं ग्लास का, या तो ये फुल एयर टाइट मीडिया होता है जहां पे हम न्यूट्रिएंट मीडिया रखते हैं। ये पहली लेयर न्यूट्रिएंट मीडिया की होती है। दूसरी जो लेयर होती है वो हम लोग एक्सटर्नली जो केमिकल अप्लाई करते हैं, और तीसरे में एक्सप्लांट को रख देते हैं, और बाकी यूवी रेज यहाँ पे चल रही होती है, ठीक है, एक ऐसी यूवी ट्यूब। तो इस तरीके के कुछ वेसल्स हैं, वो कहलाते हैं कल्चर वेसल्स। अब वेसल्स कई तरीके के इसमें भी होते हैं, कल्चर वेसल्स में भी, बट एक परफेक्ट आइडिया के लिए अगर आपको सबका एक कॉम्बिनेशन बना के लिखना हो तो ये एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है, ये कल्चर वेसल है, ठीक है। फिर इसके साथ में इक्विपमेंट्स में फिर से हम लोग बात करें फोर्सेप्स, सीजर्स और तरह तरह के इक्विपमेंट्स होते हैं। अच्छा, लैबवेयर में आप क्या करें कि लैबवेयर में आप ग्लासवेयर्स को भी इंक्लूड कर सकते हैं, बट यहाँ इक्विपमेंट्स में अगर हम बात करें तो इक्विपमेंट्स में वही इक्विपमेंट्स आएंगे जो मेटेलिक है। जैसे पिन होती है वो मेटेलिक होती है, फोर्सेप होता है, सीजर्स होता है, नाइफ होता है, तो सब मेटेलिक चीजें। तो मेटेलिक इंस्ट्रूमेंट्स को किसमें रखेंगे, इक्विपमेंट्स में रखेंगे। कंपाउंड माइक्रोस्कोप हम कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं क्लोजर, मतलब कि वो जूम करके देखने के लिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप होना चाहिए, ताकि उस टिश्यू को हम लोग परफेक्टली बड़ा करके देख सके कि कितना अच्छे से वो, मतलब बिल्कुल अंदर तक देखना है ना। हमने जब टिश्यू को टिश्यू कल्चर करना है तो उसको बड़ा करके देखना है, तो कैसे देखें? कंपाउंड माइक्रोस्कोप के थ्रू देखें। कंपाउंड माइक्रोस्कोप सबने जानते ही हैं आप लोग कि कंपाउंड माइक्रोस्कोप कैसा होता है, तो वो बताने की जरूरत नहीं है, राइट। फिर क्या हुआ, कंपाउंड माइक्रोस्कोप के बाद में एक पीएच मीटर होना चाहिए। पीएच मीटर आपको पता है, ठीक है, पीएच स्केल होता है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो उसके वो एक ऐसा मीटर होना चाहिए जो उस स्केल पे नाप के आपको दे कि एसिडिक है, अल्कलाइन है, कैसा मीडियम है, ठीक है। तो ये हमको अगर पता चलता रहेगा तो हम अच्छे से जान सकेंगे अपने मीडियम के बारे में, अपने जो हम कह सकते हैं कल्चर वेसल के बारे में कि वहां पे कैसा माहौल हमने बना दिया। उसके बाद में बीम बैलेंस होना चाहिए। बीम बैलेंस का मतलब है तराजू। अब ये वो सिंपल तराजू नहीं है, वेट बैलेंस या बीम बैलेंस आप कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे। अब ये सिंपल बीम बैलेंस नहीं है जो आप दुकानों में देखते हैं, ये बहुत ही माइन्यूट बीम बैलेंस होते हैं। इसके जो हम कह सकते हैं वेइंग जो टूल्स दिए जाते हैं, हम कह सकते हैं जो वेट्स जो दिए जाते हैं इसके साथ में, वो बहुत ही छोटे छोटे वेट्स होते हैं जिसमें हम लोग कम मात्रा में केमिकल्स को नाप सकें। सुनारों के वहां आपको दिखते हैं बीम बैलेंस भी दिखते हैं उसी तरीके के, और आप वेइंग मशीन भी देख सकते हैं जो केमिकल्स को नापने के लिए यूज होती है, तो आप वहां से अंदाजा ले सकते हैं कि कैसे वेइंग मशीन और कैसे बीम बैलेंस होते होंगे, ठीक है। ओवन, अगली चीज है ओवन। ओवन का मतलब होता है, आप ओवन तो सब जानते ही हैं यार, माइक्रोवेव ओवन। तो ओवन का मतलब है कि हम लोग एक ऐसा एक अपरेटस ले रहे हैं जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा हीट रहेगी, वो हीट अपने अनुसार जो है रेज के द्वारा, यूवी रेज के द्वारा, वहां पे यूवी रेज या मुझे कंफर्म नहीं है कौन सी रेज होती है, बट वहां पे हीट जनरेटेड होती है। तो क्या हम लोग करते हैं कि किसी भी गीली चीज को अगर उसमें हम रख देते हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई भी ऐसा एक्स प्लांट है जिसको हमने ओवन में किसी एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर रख दिया, तो ये पॉसिबिलिटी होती है कि वो सूख जाए, और सूख के सही और स्टराइल करने के लिए भी ओवन को यूज किया जाता है। तो यहाँ पे ओवन हो गया। रेफ्रिजरेटर, अगेन फ्रिज, रेफ्रिजरेटर ठंडक देने के लिए, फिर से स्टेरिलिटी को मेंटेन करने के लिए रेफ्रिजरेटर का भी बहुत बड़ा काम है। अब एक बार मीडिया प्रिपरेशन, ये तो रूम हो गया जहां पे मीडिया को हमने प्रिपेयर किया। अब ट्रांसफर एरिया, मतलब कि in-vitro से हमने ट्रांसफर करना है एक्स विट्रो में, तो वहां पे क्या होना चाहिए, या हम कह सकते हैं इंक्यूबेशन, एक्लिमेशन हमने करना है। ये टर्म्स आपको आगे समझ में आएंगे रेगुलर बेसिस पे जब आप पढ़ना शुरू करेंगे बायोटेक को। तो सबसे पहला स्टराइल रूम होना चाहिए, एक ओपन रूम होना चाहिए जो कि फुल्ली स्टराइल हो। और सेकेंड थिंग है close plastic box with UV tube. तो ऐसा ही कुछ प्लास्टिक बॉक्स होता है जिसके अंदर ग्लास बॉक्स भी हो सकता है, प्लास्टिक भी हो सकता है, एयर टाइट बॉक्स होता है जिसके अंदर यूवी ट्यूब डाली जाती है। यूवी ट्यूब क्यों डाली जाती है? स्टरिलिटी के लिए, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कुछ ऐसे माइक्रोब्स पनप गए हों जो कि वहां पे हमारे एक्सप्लांट को वैनिश कर दें या खराब कर दें। तो वहां पे एक्सप्लांट को बचाने के लिए यूवी रेज चलाई जाती है, पूरे के पूरे इसके डिब्बे के अंदर जो है हम कह सकते हैं प्लास्टिक बॉक्स के अंदर यूवी रेज चल रही होती है और ये यूवी रेज खत्म कर रही होती हैं जितने भी बैक्टीरिया माइक्रोब्स वहां पे पनपे हुए। तो गाइस ये तो हो गया कि वेसल्स कौन से, इक्विपमेंट्स कौन से हमने in-vitro यूज करने हैं। बट अभी हमारे पास एक बहुत बड़ा जो है इसी का एक हिस्सा है, पार्ट 2 है अभी इसका। क्या है वो, हमको ये जानना है कि growth hormones, growth inhibitors, growth hormones कौन से हमको वहां पे इंक्यूबेट करने हैं, या हमको ऐसी कौन सी मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को लेना है कि वहां पे कल्चर मीडिया में न्यूट्रिशन मीडिया बना सके। तो स्टे ट्यून्ड, अगले वीडियो में हम लोग यही बातें करेंगे और थोड़ा सा टिश्यू कल्चर को भी डिस्कस करेंगे।